क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए कमेटी समितियाँ, इकहत्तर समितियाँ हैं। इसमें current affair की भी है, इंपॉर्टेंट वाली भी है, रीसेंट वाली भी है, सारी हैं जो करंट वाली समितियाँ हैं, कमिटीज़ हैं, उनके बारे में थोड़ा डिटेल में है। जो जो पुरानी ऐसे नरसिम्हन कमेटी है, अब आपको सबको पता है कि उसमें खाली अगर पूछेगा तो मैच ऑफ द फॉलोइंग में ये पूछेगा कि किससे संबंधित है, बैंकिंग रिफॉर्म से संबंधित है, तो इसलिए करंट वाले में थोड़ा सा डिटेल में है। और जो पुरानी जो लेकिन फिर भी अभी भी इंपॉर्टेंट है, जैसे बलवंत राय वाली, अब वो पंचायती राज से संबंधित है, तो आपको खाली उसका किससे संबंधित वो पता होना चाहिए, लेकिन करंट वाली थोड़ी बहुत उसके बारे में ज़्यादा पता होना चाहिए कि किस से चीज़ों से क्या क्या उसमें प्रावधान थे। ठीक, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, आज पहले आप लोग बताते हैं कि रोज़ सुबह छः बजे हमारा current affair आता है only current affair चैनल पे। इसमें क्या हो रहा है कि रोज डेली UPSC 2021, ठीक, UPSC 2021 और जो है आपका EPFO 2020, इससे रिलेटेड जो है मेन फोकस है अपना current affair का, सबसे ज़्यादा इसमें यहाँ से आते हैं। UPSC 2021 के लिए रोज मैं कुछ टॉपिक्स देता हूँ, एक टॉपिक जो कि आप दो घंटे में कंप्लीट कर सकते हो। सत्रह दिन हो चुके हैं, इसको जो है आप लोग करो। ये आपका रोज धीरे धीरे ही सही, लेकिन धीरे धीरे जो है आपका बूंद बूंद से समुद्र बढ़े भरेगा इसमें, ठीक। और साथ ही साथ रोज आंसर राइटिंग, ये सब कुछ सुबह छः बजे वाले में ही आधे घंटे का आता है, देखा करो इसे, ठीक। इसमें सात इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे किए जाते हैं, प्रीलिम्स के क्वेश्चन भी कराए जाते हैं। आंसर राइटिंग जो मेंस की वो एक दिया जाएगा क्वेश्चन, आपको फ्री वाले चैनल पे जो है पोस्ट करना है, आपस में इवैल्यूएट करना है। मैं भी कुछ आंसर इवैल्यूएट करता हूँ और मॉडल आंसर बताता हूँ। तो ये सारी चीज़ें आप लोग को वहाँ पे करनी चाहिए। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अपनी कमिटीज़। ये वाली कमिटीज़ जो है EPFO और यूपी EPFO 2020 और UPSC 2021, इन दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट हैं, ठीक। देखिए पहली कमेटी है अपनी पीके मोहंती कमेटी, ठीक। पीके हिंदी इंग्लिश दोनों में ही दे रखा है, ठीक, इसलिए वरी नॉट एकदम। इसमें क्या है कि इंडियन प्राइवेट सेक्टर बैंक जो है, भारतीय निजी क्षेत्र के जो बैंकों में स्वामित्व, उनके नियंत्रण, उनके लाइसेंसिंग गाइडलाइंस क्या होंगे, वो पीके मोहंती जी को बताना है, ठीक। अगली कमेटी है अरुण गोयल कमेटी समिति। इसमें क्या है आपका इंडियन कैपिटल गुड सेक्टर जो है, ठीक। अब देखो पूंजी वाले जो वस्तुएं होती हैं, जैसे कि मशीनरी होगी बड़ी बड़ी, जिसका उपयोग विनिर्माण यानी कि मैन्युफैक्चरिंग में यूज होगा और भारत को दुनिया का मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने की जो एक कोशिश है, जो कि मेक इन इंडिया वाले में, और वैसे भी हम जो रोजगार अगर हमें पैदा करना है तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को, जो कि सेकेंडरी सेक्टर कहलाता है अर्थव्यवस्था का, उसको जो है अगर हम मजबूत करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। एक inclusive government, inclusive development, inclusive growth होगा, ठीक। अगली हमारी जो कमेटी है वो है माधवीपुरी बक, ठीक, माधवीपुरी बुच या बक आप कह सकते हो उसे। इन्होंने मार्केट डेटा एडवाइजरी कमेटी को हेड किया है, ठीक।
इसमें इनको ये बताना है कि जो देखिए प्रतिभूति यानी कि सिक्योरिटीज मार्केट डेटा है, जैसे कि आपने देखा होगा जो सेबी जिसको करता है, कैपिटल मार्केट होता है आपका, जिसमें शेयर्स और ये सारी गवर्नमेंट security ये सब बॉन्ड वॉन्ड दिए जाते हैं। तो इससे संबंधित जो भी डेटा आता है, कैसे उसको देखना चाहिए, क्या उसको कैसे उसकी प्राइवेसी रखनी चाहिए, मार्केट डेटा सब कुछ कैसे रेगुलेट होगा प्रतिभूति बाजार डेटा संबंधित, ये आपका माधवी पुरी बुक जो है इन्होंने हेड की है committee, market data advisory committee. ठीक, ये तीन कमेटी हैं, ये करंट में है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए थोड़ा सा इनको जो है मैं ज़्यादा बता रहा हूँ। ठीक, बाद में तो खाली लाइन लाइन एक एक मैच ऑफ द फॉलोइंग वाले टाइप के क्वेश्चन से होंगे। ठीक, अगला जो हमारी ये है कमेटी है, इसका नाम है राजेश वर्मा जी द्वारा जो है इसको हेड किया गया है, कंपनी लॉ लॉ कमेटी। ठीक, headed by the corporate affairs secretary है ये, तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की ये कमेटी है, कंपनी लॉ कमेटी। अब इस कमेटी ने क्या बताया कि देखो, एक तो ये EPFO के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कंपनीज एक्ट और जो 2013 वाला हो गया, और लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप। अच्छा, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप पहले आपको समझाता हूँ। तो कई तरीके की जो है ये बनती हैं आपकी, जैसे कि एक प्रोप्राइटरशिप होती है जिसमें जीएसटी लेना पड़ता है, दूसरा होता है प्राइवेट फर्म बनती है जिसमें प्राइवेट में पार्टनरशिप में आप लोग कंपनी खोल सकते हो। तीसरा जो कंपनी खोलने के लिए आपको पार्टनरशिप अगर करनी तो लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप, मतलब जो भी बिजनेस आप कर रहे हो उस बिजनेस से संबंधित जो भी आपने एसेट लगाए हैं, मान लीजिए कल को कोई जो है आप बैंकरप्ट हो जाता है आपका बिजनेस, या फिर जो कोई मतलब धोखाधड़ी होती है, तो जो भी बिजनेस से संबंधित एसेट वैसेट हैं वो खींचे जाएंगे बैंकों द्वारा। जिन्होंने भी लोन आपको दिए हैं वो लोग सिर्फ उन एसेट से जो बिजनेस से संबंधित है उनको उठा सकता है, उनको जब्त कर सकता है। आपकी पर्सनल जो प्रॉपर्टीज है, संपत्ति, उनको नहीं जब्त कर सकता। बस यही सबसे मेन जो है ब्रॉडली इसको आप समझ सकते हो, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप, मतलब कि आपका जो दायित्व है वो जो वो लाइब लिमिटेड है, ठीक, सिर्फ बिजनेस तक, ये चीज़ है। अब देखिए ये जो कमेटी थी हमारी राजेश वर्मा द्वारा जी जो ये हेडेड की गई थी 2019 में आई, इसमें जो है गवर्नमेंट को इन्हें एडवाइस करना था कि लिमिटेड लाइबिलिटी से संबंधित कई सारे ऐसे प्रावधान थे कि उन्होंने कहा कि भैया आप जो है लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट के अंतर्गत कई सारे प्रावधान 12 ऑफेंसेस को भैया डिक्रिमिनलाइज कर दो। आप इनको ऐसे क्या है देखो कौन कौन सी चीज़ें कि आप टाइमली फाइल करो, अपनी एनुअल रिपोर्ट डालो, चेंजेस, ये सब कहना है कि यार ये अगर नहीं किया तो आप इनको क्रिमिनल ऑफेंस में लेते हो। इससे क्या हो रहा है कि आप ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, ये जो है सुगमता जो है व्यापार करने में, इन सबको जो है हानि पहुंचा रहे हो, बल्कि वो कर रहे हो, ठीक। तो मतलब ये कर रहे हो कि आप उनको जो है और मुश्किल बना रहे हो, तो इन सबको डिक्रिमिनलाइज करो, ये इन्होंने रिकमेंडेशन दी है, सिफारिश दी है, ताकि जो है और अच्छे से ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बन सके, ठीक। अब ये चीज़ बताओ आप लोग कि कितने रैंकिंग हम लोग की चल रही है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, जो लेटेस्ट रैंक आई थी वर्ल्ड बैंक के द्वारा जो किया जाता है, यही चीज़ देखिए हिंदी में दे रखा है। ठीक, कॉर्पोरेट मामलों के सचिव राजेश वर्मा की अध्यक्षता में कंपनी कानून समिति। ठीक, ये पीडीएफ जो है पेड ग्रुप में मिल जाएगी, डोंट वरी, EPFO और UPSC 2021 वाले पेड ग्रुप में। अगली जो कमेटी है वो है राजेश पंत जी की। और राजेश पंत जी आपको बता दूं कि ये आपके नेशनल साइबर security कोऑर्डिनेटर है अभी, ठीक, लेकिन पहले नेशनल साइबर security कोऑर्डिनेटर कौन थे? लेफ्टिनेंट जनरल पहले जो थे वो थे गुलशन राय, ठीक, अभी जो है जनरल राजेश पंत जी है। इनकी एक कमेटी बनाई गई थी, देखिए साइबर सुरक्षा पर भारत के मुख्य समन्वयक राजेश पंत जी की समिति है ये। और इसमें इनको जो है कुछ देखो चाइना वाली एक कंपनी है जेनुआ डाटा इंफॉर्मेशन technology, इससे संबंधित क्या कोई जो है वो जो है आपका रेकी कर रहा है या फिर कोई सर्विलांस कर रहा है या फिर चुपके से जो है हमारे डेटा को देख रहा है, इन सबको के खिलाफ जो है अगर कोई इन्फॉर्मेशन है तो निकालिए। और राजेश पंत जी की अध्यक्षता में याली साइबर सुरक्षा पर जो समिति बनाई गई थी, इसका यही काम था कि मूल्यांकन करेगा, कानून के किसी उल्लंघन का आकलन करेगा, मतलब जेनुआ डेटा इन्फॉर्मेशन ऐसा तो नहीं कुछ हमारे यहाँ जो गड़बड़ी कर रहा हो। ठीक है, चाइनीज़ कंपनी थी, पिछले साल बनाई गई, आप समझ ही रहे हो पिछले साल गलवान और वहाँ पे कितना ज़्यादा नौटंकी हुई थी चाइना से, इसलिए हमने कई सारे ऐप ऐप भी मोबाइल ऐप भी कर दिए थे, जिससे काफ़ी नुकसान हुआ था भारी चाइना को। ठीक, अगली जो कमेटी है वो राजीव महर्षि वाली कमेटी है और इनका जो था कि कोविड नाइन्टीन से संबंधित, ठीक, और उसकी वजह से क्या हुआ, कई सारे लोन जो थे वो भारतीय गवर्नमेंट के सलाह पर कई सारे जो है मोरेटोरियम कर दिए गए। बैंकों पे मान लीजिए किसी कंपनी ने लोन ले रखा था, ठीक, तो बैंकों से कहा गया कि भैया कोविड नाइन्टीन हो गया, इसमें सभी लोग परेशान हो, एक काम करो, जब धंधा पानी चल ही नहीं रहा है और हमने नेशनल लॉकडाउन लगा दिया है तो जो लोन की किस्तें देनी थी उसको मोरेटोरियम दे दो, यानी कि कुछ समय के बाद दिया जाएगा। तो इस चीज़ को जो ये वे, वे कई जगह ब्याज भी खत्म कर दिया गया, कई जगह ये कहा गया कि बाद में लोन दिया जाएगा, क्या इंटरेस्ट दिया जाएगा, ये सारी चीज़ें हैं। तो फिर क्या इम्पैक्ट पड़ा हमारी राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था पर, इस चीज़ को जानने के लिए जो है राजीव महर्षि वाली कमेटी बनाई गई थी। समझ में आ गया? ठीक, और जो है फाइनेंशियल क्या कंस्ट्रेंट कैसे क्या है, अगर हम उसको कैसे मिटा सकते हैं, सोल्यूशन भी बताइए। अगली जो कमेटी है केवी कामत कमेटी है, ठीक, केवी कामत जी की कमेटी, केवी कामत जी का नाम आपने सुना, बताइए कौन थे ये, ठीक, कौन है अभी ऐसे बोल सकते हैं। देखिए कई सारे पैरामीटर्स जो हैं आपके, इनका देखिए मेन काम ये था कि जैसे कई लोग जो है जिन्होंने बोरो किया, बैंक से लोन लिया, ठीक, ऋण लिया, ठीक, लोन फिर जो है वो उन्होंने वापस नहीं कर पाए और वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन गए। तो उन एसेट्स को किस तरीके से लोन की रिस्ट्रक्चरिंग की जाए, मतलब कि किस तरीके से, या तो लोन को कहते हैं कि अच्छा दस साल का था तो मान लीजिए पाँच साल का था, कह दिया अच्छा ठीक है यार तुम पैसे दो, पंद्रह साल में दो। ठीक, एक तो ये लोन रिस्ट्रक्चरिंग हो जाती है। कुछ में कह देंगे कि भैया जितना दे सकते हो अभी दो, फिर बाकी बाद में दो। इसी तरीके से मतलब कुछ कुल रिस्ट्रक्चरिंग लोन को, ऋण को ऐसे करो कि जो बोरोवर है जिसने लोन लिया था वो किस तरीके जितना जितना हो सके और जितना ज़्यादा हो सके उतना वो जो है नॉन परफॉर्मिंग एसेट को कम से कम वापस कर सके लोन को। ये चीज़ पे जो है केवी कामत कमेटी बनाई गई, दो इस पे जो है सिफारिश करके बताएंगे कि किस तरीके से किया जाए। इन्होंने ये भी कहा था कि ग्रेडेड अप्रोच जो है लिया जाना चाहिए, ठीक। उसमें जो है बोरोवर्स बैंक क्लासीफाई कर दे कि अलग अलग जो मतलब जो है अकाउंट को कि कौन सा माइल्ड है, मॉडरेट है, कौन सा सीवियर है, जिसमें बिल्कुल ही मतलब नहीं मिलने के आसार हैं, तो उसके हिसाब से जो है फिर माइल्ड वाले हैं उनको सबसे ऊपर करो, मॉडरेट वाले फिर बाद में, फिर जो सबसे मतलब वो सीवियर व गंभीर वाले हैं उनको फिर बाद में देखा जाएगा। अगली जो हमारी कमेटी है कमेटी नंबर आठ, टोटल इकहत्तर कमेटी, पूरा वीडियो देखिए, सारी चीज़ें इसमें कवर हो जाएंगी एक वीडियो में। देखिए ये कमेटी है, ये आपका analysis of Q R code. आजकल आपने देखा होगा ऐसे स्क्वायर करके कोड था होता है, उसमें जो है आप जाके फ़ोन पे या फिर गूगल पे और ये सब करते हो ना, तो उससे जो है पेमेंट वेमेंट हो पाता है, ठीक है। तो इसी कोड से संबंधित जो है विश्लेषण यहाँ पे करने के लिए एक कमेटी बनाई गई, डीबी फाटक जी के चेयरमैनशिप करते हैं, ये फाटक ही है, डीबी फाटक की अध्यक्षता में क्यूआर कोड के विश्लेषण की समिति बनाई गई। सिंपल से यही है कि ये रिव्यू इनको ये करना था कि जो क्यूआर कोड का सिस्टम चल रहा है वो किस तरीके से फैसिलिटेट करता है डिजिटल पेमेंट पे। एक मज़ेदार बात बताता हूँ आपको। एक जो है मदर डेयरी की दुकान में क्या हुआ कि वहाँ पर जो है उन्होंने बाहर अपना वो लगा रखा था क्यूआर कोड, ठीक। एक बंदे ने चोर चोर चकारी टाइप के लोग के क्या किया कि वहाँ पे अपना जाके चिपका दिया। लोग आके जो है उससे कहते थे हाँ पैसे आ गए, वो दूध वाला कहता वो बिजी रहता था, वो कहता था हाँ हाँ आ गए आ गए, चलो ठीक ठीक आ गए। और ये सारा पैसा जो है एक किसी और का था उसके में जाते रहे। तो इस तरीके के लोग हर जगह होते हैं, तो थोड़ा आप भी देख के करिए कि जब तक उससे पूछ लो कि भैया आ रहे हैं पैसे तभी करिए, ठीक। तो ये चीज़ थी। अगला जो आ, हमारा है नाइन्थ कमेटी है, सुरेश माथुर जी की अध्यक्षता के अंतर्गत पेंडेमिक रिस्क पूल, ठीक। सुरेश माथुर जी की अध्यक्षता में महामारी जोखिम पूल पर समिति बनाई गई है। इसमें देखो अब क्या है कि आईआरडीआई जो कि बीमा को जो है रेगुलेट करता है हमारे भारत में, उसने ये कहा, उससे उसके लिए ये है कि सिफारिश की जाए आरडीआई को, सुरेश माथुर जी करेंगे कि भैया कोविड नाइन्टीन जैसे पेंडेमिक जो महामारी फैल गई, इसकी वजह से जो दिक्कतें हुई हैं, रिस्क हुआ है, जो खतरा बन रहा है, इससे कैसे हम निपटा जाए अभी के लिए और फ्यूचर में कैसा निपटना चाहिए, इस तरीके कुछ आता है तो इस पर सिफारिश करो, रिकमेंडेशन दो, क्योंकि बीमा कंपनी है। अभी एक साथ अगर सभी, अब बीमा दो कैसे काम करता है, सौ लोग थे, सौ लोगों से इन्होंने बीमा के पैसे लिए, दो लोग बीमार हुए उनको पैसा दे दिए। अब क्या है कि सौ के सौ लोग बीमार हो गए तो यार कैसे पैसे देंगे, ये चीज़ है ना। तो ये वाली इसलिए इन्होंने ये वाली अध्यक्षता में इनके सुरेश माथुर जी के रखा है, ठीक। अगली जो है इंजेती श्रीनिवासन कमेटी, इंजेती श्रीनिवासन कमेटी है, अब देखिए ये इंजेती श्रीनिवासन वाली जो कमेटी ये सीएसआर से संबंधित है, यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो इसमें एक तो एक आ गया, जो भी खर्चा आप करोगे कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंतर्गत, ठीक, तो वो आपका डिडक्शन, टैक्सेबल इनकम जो भी होगी उसमें डिडक्शन हो जाए, मतलब छूट मिलेगी आपको। जो नई कंपनियां वो तीन साल के बाद ही लाइबल होंगी कि आपको सी एस आर वाले देना है। जो भी आप कैरी, मतलब आपने मान लीजिए सौ रुपये आपने रखे हुए थे सी एस आर के पास में, अगर वो उस साल आप खर्चा नहीं कर पाए तो पहले तीन साल तक होता था, अब पाँच साल तक आप रख सकते हो, पाँच साल के बाद खर्चा कर लो, ठीक। Central government fund should be discontinued as CSR spent and, and instead a specially designated fund should be created for the transfer of unspent CSR money beyond three to five years, ठीक। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के फंड उसको खत्म कर दो, एक अलग से फंड बनाओ जिसमें कि जो भी कंपनियों के द्वारा अनस्पेंड मनी है वो उस फंड में डाल दो, और वहां से फिर तीन से चार पा, पाँच साल में से जब आप इसको ट्रांसफर कर रहे हो फिर वहां से खर्चा कर लो, ठीक। गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट का यहाँ से हटाओ। और तीस और आखिरी जो रिकमेंडेशन उन्होंने दी इंजेती श्रीनिवासन जी ने, वो ये है कि सीएसआर का कंप्लायंस करने में अगर मान लीजिए कोई कंपनी नहीं कर रही है, ठीक, उसका वायलेशन उल्लंघन कर रही है, तो ये एक सिविल ऑफेंस की तरह माना जाएगा और इसको जो है पेनल्टी पेनल्टी इसमें लगाई जा सकती है। अब देखो ये जो कमेटी थी EPFO के लिए, क्योंकि यहाँ पे हमारा फोकस है इसलिए इसको मैं चाहता तो सिर्फ सीएसआर लिख सकता था, लेकिन मैंने इसके कई सारे प्रावधान बताए हैं और हिंदी इंग्लिश दोनों में दिखे हुए हैं यहाँ पर, ताकि आप जो है इसको पढ़ के EPFO में इस तरीके क्वेश्चन आता है तो आप इसको आसानी से कर लो, ठीक। अगला जो है राजा चेलैया कमेटी जो है 1991। अब देखो ये जो इंपॉर्टेंट वाली है ना, पुरानी लेकिन इंपॉर्टेंट, वो यहाँ पे मैं दे रहा हूँ क्योंकि किसी ना किसी वजह से ये अभी न्यूज़ में भी थी। राजा चेलैया कमेटी टैक्स रिफॉर्म उन्नीस सौ इक्यानवे वाला जो है, इनको ये बताना था कि जो भारत का टैक्स स्ट्रक्चर, जैसे आज जो है ये है ना कि पाँच लाख तक कोई भी टैक्स नहीं दिया जाएगा पर्सनल इनकम पे, कोई भी टैक्स देने की जरूरत नहीं है। फिर साढ़े सात हो गया, फिर अलग अलग हो गया, कुछ लोग अभी बताते हैं कि पुराने रिजीम में रहो, कुछ लोग कहते हैं पहले रिजीम में आ जाओ, ये सब बताया गया ना, बजट में आया था। तो वैसे ही इनको भी पूछा गया था कि भैया टैक्स स्ट्रक्चर में क्या चेंजेस करने चाहिए भारत में, इसके बारे में बताना था, ठीक। राजा चेलैया समिति टैक्स रिफॉर्म से संबंधित है, ठीक। मालेगाम समिति किससे, माइक्रो फाइनेंस से संबंधित है, यानी कि आपका जो है 2010 में ही आई थी पहली बात। माइक्रो फाइनेंस समिति इंस्टीट्यूशन जो होते हैं और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जो होती हैं वो किस तरीके से काम करें, उनको कैसे रेगुलेट किया जाए आरबीआई के द्वारा, इस पे जो है इनको सिफारिश करनी थी। कस्तूरी रंगन जो एक समिति थी आपकी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पर सब से आधारित है। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में से एक बात आपको बता दूं कि मेरा इस पे एक पैंतालीस मिनट का बहुत ही शानदार, ठीक, खुद ही तारीफ कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप इसको जो मजाक मिले, वाकई में शानदार है। पिछले साल UPSC ने भी क्वेश्चन पूछा, UPPCS ने भी क्वेश्चन पूछा, सबने जिन्होंने देखा था बहुत उन्होंने कहा कि सर आपकी वजह से ये वाले क्वेश्चन हमारे बहुत अच्छे हुए मेंस में। और मेंस में ध्यान रखना, मेंस से ही रैंक बनती है, प्रीलिम से खाली फिल्टर होता है, ठीक। तो ये वाला जरूर देख लो, दस साल तो कम से कम रहेगी ये पैंतालीस मिनट का video, it's a good cost benefit ratio. अगला जो हमारी समिति है वो है Shashi S Vempati committee, TRP rating पे। टीआरपी वाली देखी होगी ना, the nation wants to know वाला जो बंदा है, ये चिल्ला चिल्ला के क्यों ये बातें करते हैं, ये जितने भी टीवी से, इनको चाहिए टीआरपी। क्या कोई बता सकता है टीआरपी का फुल फॉर्म? बताइए, कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके संबंधित क्या इसकी गाइडलाइन होनी चाहिए, कैसे क्या इसको जो है रेगुलेट किया जाए, इसके लिए शशि एस वेम्पति, ठीक। कमेटी किससे संबंधित है? टीआरपी संबंधित है। अगली जो कमेटी है वो है एमएस अनंत, एमएस अनंत की है ये All India Council for Technical Education, जो हायर एजुकेशन में आप इंजीनियरिंग वाले ये सब होते हैं ना, तो इनको मतलब ये बनाया गया था ताकि ये प्रिपेयर कर सके प्रोफेशनल यानी पेशेवर इंजीनियर्स बिल, ठीक। अगली जो समिति है वो है one man, one man justice Madan B Lokur, ठीक। कमेटी थी बनाई गई किसके लिए? जो पराली जलाई जाती है ना पंजाब पंजाब में और दिल्ली में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हो जाता है सर्दियों में, टू प्रिवेंट स्टबल बर्निंग, पराली जलाने से रोकने के लिए जस्टिस मदन बी लोकुर वाली एक कमेटी बनाई गई, जिससे कि यहाँ पंजाब, हरियाणा और ये दिल्ली के आसपास के क्षेत्र में एनसीआर के जो है पराली ना जलाए, उसके लिए जो है क्या रिकमेंडेशन देते हैं, ये उसकी बात है। अगला जो है आपका है प्रदीप शाह कमेटी। याद रखिएगा इकहत्तर समितियां हैं, इसके बाहर से कुछ नहीं आने वाला है। पूरा वीडियो एक बार देख लो जल्दी जल्दी, और अगर आप लोग को एक बार देख चुके हो तो दोबारा वन पॉइंट फाइव एक्स पे देखना ताकि और जल्दी हो जाए, ठीक। इसी से रिवाइज किया करो। प्रदीप शाह कमेटी किससे संबंधित है? इंटरनेशनल फाइनेंस सर्विस सेंटर से संबंधित है। यो जो मतलब कैसे डेवलप किया जाए इंटरनेशनल रिटेल बिजनेस, ठीक। इंटरनेशनल खुदरा या व्यापार कैसे चालू किया जाए इंटरनेशनल फाइनेंस सर्विस सेंटर में, ठीक। आप लोगों ने गिफ्ट सिटी के नाम से सुना हुआ है, कमेंट करके बताएंगे क्या चीज़ है ये, ठीक। अब इससे संबंधित है इतना तो आप समझ ही गए होंगे, लेकिन उसको एक बार बताओ तो कहाँ लोकेटेड क्या है। प्रदीप शाह कमेटी आईएफएससी से संबंधित है। जीके पिल्लई कमेटी जो है किससे संबंधित है? To decide ceiling rates under duty reimbursement scheme for exports. मतलब अगर आप जो है एक्सपोर्ट करते हो कोई चीज़, एक्सपोर्टर को क्या है कि उसने मान लीजिए कोई ड्यूटी दे दी, अब फिर जो है आपको ये बताना है कि सीलिंग होनी चाहिए। आपने मतलब मान लीजिए कि बीस रुपए की जो है किया और सीलिंग आपने पंद्रह रुपये लगा दी, तो पाँच रुपये जो एक्स्ट्रा दिए एक्सपोर्टर ने वो वापस हो जाए, तो वो सीलिंग क्या रेट बनेगा, ये चीज़ जेके पिल्लई जी को बताना था। तो एक तरीके से आपका ड्यूटी रीइंबर्समेंट एक्सपोर्टर वाली है चीज़, ठीक। रमेश चंद कमेटी नीति आयोग के मेंबर हैं और इन्होंने बहुत ही बढ़िया बात बताई थी, जो अभी भी अगर ये लागू हो जाए ढंग से तो मौजे मौज आ जाए। किसकी आ जाएगी? जो गन्ना उगाने वाले जो फार्मर्स है, कृषक है हमारे, उन्होंने ये, इन्होंने क्या सिफारिश दी? उन्होंने ये कहा कि जो शुगर केन के प्राइजेस हैं, ठीक, गन्ना खरीदते हैं अभी तीन सौ पच्चीस रुपये शायद चल रहा है, अगर कोई किसान जुड़ा हुआ तो जानता होगा, तीन सौ पच्चीस के आसपास चल रहा है। इसमें क्या होता है, एफ होता है और एसएपी होता है, ठीक। एफआरपी क्या है? फेयर रेम्यूनरेटिव प्राइस, जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट करती है, और एसएपी का फुल फॉर्म ही है स्टेट एडमिनिस्ट्रेटेड प्राइस, ठीक। तो तीन सौ, दो सौ पचहत्तर रुपये जो है सेंटर ने कर रखा है, उसमें पचास रुपये जोड़ के तीन सौ पच्चीस रुपये है शुगर केन के प्राइस। लेकिन उन्होंने यहाँ पे रमेश चंद कमेटी जी ने क्या बोला कि जो शुगर का रेट है उसको आप शुगर केन के प्राइसेस से जोड़ दो, मतलब शुगर जो आप चाय वाय में डालते हो वो, और शुगर केन जो गन्ना जिससे जो है चीनी बनाई जाती है, तो इन दोनों को लिंक कर दो ताकि जो जो इंडस्ट्री है और जो उनकी फाइनेंशियल स्थिति है वो सब कुछ जो है पता भी रहे, स्टेबल भी रहे। और कई ये देखा गया है शुगर केन के जो फार्मर्स होते हैं उनको गन्ना बेचारे चढ़ा देते हैं, और इतनी लंबी बारह तेरह महीने की जो यार ये फसल है, और उसके बाद भी ये गन्ना चढ़ाने के बाद दो तीन महीने तक उनको अगर पैसा नहीं मिल रहा है तो यार तुम समझ रहे हो कितना अच्छे पंद्रह से सोलह महीने तक बच्चे उन लोगों के पास पैसे ही नहीं है। तो यार एक टाइम पैसा होता है, ऐसा तो है नहीं मंथली वाला, तो उनको काफ़ी दिक्कत होती है। तो उसी संबंधित NITI Aayog member sugar cane and sugar industry संबंधित इन्होंने रिकमेंडेशन बहुत अच्छी दी थी। और प्रेजेंट टाइम में ये जो है जो गन्ना और मतलब ये वाले जो फार्मर्स हैं उन लोगों के लिए काफ़ी ये जो है लाभकारी हो सकती है अगर इंप्लीमेंट हो। अगली जो कमेटी है कमेटी नंबर ट्वेंटी, ये है बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी रिपोर्टिंग। ये राजेश वर्मा जी की ने इसको हेड किया था। कमेटी ऑन बिजनेस, राजेश वर्मा जी की अध्यक्षता में व्यापार उत्तरदायित्व रिपोर्टिंग समिति, ठीक, सूचीबद्ध और गैर सूचीबद्ध कंपनियां जो होती हैं, ठीक, लिस्टेड और अनलिस्टेड कमिटीज के लिए नए बी आर आर प्रारूप विकसित करना। अध्यक्ष कौन थे? राजेश वर्मा जी। अब ये चीज़ समझ लो, यहाँ जैसे लिस्टेड और अनलिस्टेड, जो कैपिटल मार्केट शेयर वाले मार्केट आपने देखा होगा, सेंसेक्स, निफ्टी, ठीक, तो इसमें जो कंपनियां लिस्टेड है उनको लिस्टेड कंपनी बोला जाता है, जो लिस्टेड नहीं उनको अनलिस्टेड बोला जाता है। तो इनके लिए बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी रिपोर्टिंग, भैया जो कुछ भी कंपनियां तुम तुम्हारा शेयर लोग खरीदे झूठी इंफॉर्मेशन पे ये नहीं चलेगा, बिजनेस रिस्पॉन्सिबिलिटी रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी, कैसे किया जाएगा, क्या फॉर्मेट होगा, उसके लिए राजेश वर्मा जी की कमेटी बनाई गई थी। ठीक, समझ में आ गया। ये इंपॉर्टेंट है EPFO UPSC दोनों के लिए, पूरा वीडियो जरूर देखिए। अभी इक्कीस पहुंचे, इकहत्तर है आखिरी में। आप देखो ये सब जो है बस एक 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 शब्द के हैं, ठीक, तो ये तुरंत हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। अब देखो अगला जो है हमारी कमेटी आती है सेबी से संबंधित। अब सेबी आपको समझ रहे हो, security and exchange bureau board of India, ठीक, ये क्या करता है आपका, इसकी एक एडवाइजरी कमेटी बनाई गई ऑन म्यूचुअल फंड्स, ठीक, किसने हेड किया इसको? उषा थरोट जी ने। इनको यही एडवाइस करना था कैपिटल मार्केट रेगुलेटर को, ठीक, कैपिटल मार्केट रेगुलेटर कौन है? सेबी है, ठीक, कि matter related to regulation development of mutual fund से संबंधित उषा थरोट जी की जो है कमेटी। अब देखो वन वन वाला आ गया बहुत ही तेजी से, बिल्कुल रॉकेट की स्पीड में। अभिजीत सेन कमेटी किससे संबंधित है? खाद्य नीति तैयार करना लंबी अवधि की, फूड पॉलिसी की जो है नीति तैयार करना लंबी अवधि में।
अभिजीत सेन कमेटी। आगे जो है आबिद हुसैन कमेटी जो है स्मॉल लघु उद्योग और व्यापार नीति सुधार, trade reform policy. Chakravarti committee monetary policy, ठीक है। जीवी रामकृष्ण कमेटी डिसइन्वेस्टमेंट यानी कि विनिवेश, जैसे कि अभी उसमें होगा एयर इंडिया में, ठीक है। वैसे वहाँ तो जो है स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट होगा। स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट क्या होता है, कोई अपना पेड ग्रुप वाला हो जरूर बताइए, मैंने इसको बता रखा ऑडियो मैसेज में। जे जे ईरानी कमेटी, ये आपकी है कंपनी लॉ और formation of new companies act. New companies act जो है 2019 वाला आ भी चुका है, इसके प्रावधान मैंने EPFO में पेड ग्रुप में दिए भी हुए हैं, पीडीएफ में जरूर आप लोगों ने पढ़े होंगे। केलका कमेटी किससे संबंधित थी? पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप इंडिया में और टैक्स स्ट्रक्चर रिफॉर्म। इससे पहले टैक्स स्ट्रक्चर रिफॉर्म वाली कौन सी थी? राजा चलैया कमेटी, याद आ रहा ना, ठीक, आप भी रिवाइज करोगे हो जाएगा। खुसरो कमेटी किससे है? ये agriculture क्रेडिट सिस्टम, ये अमीर खुसरो नहीं है, ये खुसरो कमेटी। अच्छा, इनका फुल फॉर्म बताइए, यहाँ पे फुल नेम बताइए। agriculture क्रेडिट यानी कि ऋण प्रणाली की बात हो रही है। सरकारी कमीशन, ये तो सभी जानते होंगे, केंद्र और राज्यों के बीच में संबंध और शक्ति संतुलन, relationship and power balance between the centre and state, ठीक। और नरसिम्हन कमेटी आपका बैंकिंग रिफॉर्म से है। आपका मैकेंसी रिपोर्ट जो आई थी, merger of seven associate and State Bank of India था ना पहले, जैसलमेर और कई सारे होते थे, बीकानेर, उन सबको जोड़ दिया गया। अच्छा बताइए वो कौन कौन से सात एसोसिएट बैंक से जो जो है आपके इसमें जोड़े गए थे। सुरेश तेंदुलकर कमेटी किससे है? पॉवर्टी यानी गरीबी की आंकलन की पद्धति करना। पॉवर्टी जो है एसडीजी कौन सा गोल है बताओ, और हंगर कौन सा है? Tarapore committee capital account convertibility, पूंजी खाता परिवर्तनीयता। देखो अब इसमें क्या है कि हमारा जैसे रुपी होता है, आईएनआर हम बोलते हैं, और आपका दूसरा होता है जैसे मान लो अगर यूएस डॉलर, ठीक। तो कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी का मतलब यह है कि कितना जो है हम लोग यहाँ से कितना एक्सचेंज कर सकते हैं, ठीक। मतलब आप ट्रेड करो चाहे कुछ करो, तो यार फाइनली तो ये है ना कि फॉरेन करेंसी से आपको अकाउंट कन्वर्ट कन्वर्टिबल करना पड़ेगा, तो वो कितना कर सकते हो इसके बारे में तारापोर कमेटी थी। अगर डायरेक्टली पूछा तो capital account convertibility Tarapore committee संबंधित है। ए घोष, ठीक, ये माल प्रैक्टिसेस इन बैंक्स बहुत जरूरी है, इनकी रिकमेंडेशन अगर मानी गई होती तो बैंकों में नीरव मोदी, राजीव राजीव चौकसी और कौन कौन है ये सब, माल्या और ललित मोदी, ये सब ना हुए होते। आर वाई बी रेड्डी जो है कमेटी है, ये किससे संबंधित है? आयकर छूट का आंकलन, जो टैक्स के रिबेट्स होते हैं ना इनकम टैक्स से, कई लोग जो है क्या करते हैं इधर उधर चीज़ें लगा के किसी तरीके से टैक्स देते ही नहीं है, बल्कि मतलब वो लॉ में कुछ ना कुछ कमियां ढूंढ के जो है टैक्स का रिबेट ले लेते हैं। तो इस पे कैसे मतलब क्या चीज़ आंकलन करना था, क्या मतलब कितना रहना चाहिए, कहाँ पे सुधार करना चाहिए। वाई बी रेड्डी कमेटी किससे संबंधित है? टैक्स रिबेट से। भगवती कमेटी किससे संबंधित है? बेरोजगारी और पब्लिक वेलफेयर, क्या ही बताएं।
शायद इन्होंने दिया होगा लेकिन सो में नहीं आया। C Rao committee agriculture policy, Dharia committee public distribution system, ये आपका जो होता है ना, ये जो राशन शॉप और ये सारी चीज़ें ये पीडीएस में ही आता है, ठीक। सार्वजनिक वितरण प्रणाली और रंगराजन कमेटी आपसे किससे है, computerisation of banking industry and public sector disinvestment, ठीक। पब्लिक सेक्टर जो है आपका विनिवेश की बात है कि मतलब इसमें जो आपका जैसे कि एयर इंडिया हो गया, तो ये जैसे कि एलआईसी की बात चल रही है, जैसे कि बीपीसीएल भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन जो बीपी वाला जो पेट्रोल आप लोग लेते होगे, इन सब का विनिवेश करो, इसमें थोड़ा प्राइवेटाइजेशन करो ताकि ज़्यादा प्रोफेशनलिज्म आए, ज़्यादा अच्छे से जो है कार्य कर सकें। लोधा कमेटी जो है किससे संबंधित है, reform for cricket in India. आप आईपीएल में आपने देखा ही था पीछे कितना धांधली हुई थी, उससे संबंधित है ये। रघुनाथ अनंत मशेलकर पैनल, ये किससे, इनको ये सजेस्ट करना था बेस्ट टेक्नोलॉजीज फॉर स्वच्छ भारत अभियान, काफ़ी इंपॉर्टेंट है रघुनाथ अनंत मशेलकर। आज भारत में या पूरे वर्ल्ड में देखो स्वच्छ भारत अभियान अगर हम ढंग से कर रहे हो तो, तो ये कोरोना होने से संबंधित जो चीज़ें हैं, ये चीज़ें इतने मतलब हमें इतना ज़्यादा इफेक्ट ना कर पाती हैं अगर हम मास्क पहन रहे होते हैं, स्वच्छता रख रहे होते हैं, ये सारी चीज़ें। के वी कामत पैनल, ये पहले भी थे, फिर से आ गया to examine the MSc committee, पहले कौन से थे कमेंट करके बताइए। Vivek Doberai committee railway restructuring से संबंधित है। Justice B M Shah committee black money, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थी, बहुत ज़्यादा। जस्टिस बी एम शाह जो है कमेटी किससे संबंधित है, black money, B M black money Shah, ऐसे करके मतलब याद कर लो, इनका नाम नहीं है। एसी शाह, अब ये मत कर देना एयर कंडीशन है, तो ये एसी शाह कमेटी जो है आपका नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी से संबंधित है, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां। Ajit Kumar committee army pay scale कैसे बढ़ाना, क्या क्या उनकी कितनी पे स्केल होनी चाहिए। अथरेया, अथरेया कमेटी जो है रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ आईडीबीआई, ठीक, आईडीबीआई एक बैंक है, ठीक। और भूरेलाल कमेटी जो है आपका increase in motor vehicle tax, इन्होंने टैक्स बहुत ही ज़्यादा बढ़ा दिया था, लेकिन अब फिर से लोग ऐसे ही टहल रहे हैं, ठीक। बिमल जमाल ज, बिमल जलान कमेटी जो है ये आपका है working of capital market infrastructure institutions, report इनको करना था working of capital market, capital market वही हो गया शेयर स्टॉक्स और ये सारी चीज़ें, बॉन्ड वॉन्ड, ठीक। तो इनका कैपिटल मार्केट का इंफ्रास्ट्रक्चर अवसंरचना जो है संस्थान, इसके बारे में जो है बिमल जलान कमेटी, ठीक। इनकी कोई और भी कमेटी है क्या? अच्छा एक चीज़ और भी है, कई लोग इसमें कहेंगे सर आपने ये कमेटी छोड़ दी, क्या ये इंपॉर्टेंट नहीं थी? तो बिल्कुल आप कमेंट में जोड़ दीजिए, मैं हाईलाइट कर दूंगा। जो भी विद्वान लोग हैं प्लीज़, और जो कमेटियाँ उनको लगता है रह गई हैं उसको जो है आप कमेंट करके बता सकते हैं, उसको मैं इसी पीडीएफ में अपडेट करके पेड ग्रुप में दे दूंगा या फिर यूट्यूब पे हाईलाइट कर दूंगा उनका कमेंट, ठीक। सारी बताना एक साथ। चंद्रशेखर जो है कमेटी जो है वेंचर कैपिटल से संबंधित है। वेंचर कैपिटल क्या होता है, स्टार्टअप, स्टार्टअप को जो है सीड मनी और इन सब देने में इंपॉर्टेंट होता है। देव दवे कमेटी, डेव या दवे बोल सकते हैं इनको, पेंशन स्कीम है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर से। अनऑर्गेनाइज सेक्टर से एक कौन सी पेंशन स्कीम चल रही है? प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, ठीक, पेंशन स्कीम है। इसके अलावा कौन सी पेंशन स्कीम है? आपका अटल पेंशन योजना, ठीक, याद आ रहा है, अटल पेंशन योजना PFRDA इसको चलाता है, ठीक। और जो प्रधानमंत्री श्रम योगी योजना है वो किसके अंतर्गत आती है? Ministry of labour and unemployment, ठीक। EPFO के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला, ध्यान रखना, इसलिए मैंने दोनों को जोड़ा है। दीपक पारेख कमेटी क्या है? Financing infrastructure through PPP model, ठीक, मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जो है उसके थ्रू वित्त पोषित करना है अवसंरचनाओं को, यानी कि जो पुल बनाने हैं, ब्रिज बनाने हैं, रोड बनानी है, ये सब बनानी है, तो इसके लिए पब्लिक से भी प्राइवेट से भी, दोनों सार्वजनिक और निजी दोनों से पैसा लो, उस मॉडल से कैसे जो है फाइनेंसिंग करानी इंफ्रास्ट्रक्चर की, इसके बारे में दीपक पारेख कमेटी बनाई गई थी। हनुमंत राव कमेटी जो है फर्टिलाइजर संबंधित है, आपका जन, जन किरामनन, ठीक, सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन, सिक्योरिटीज क्या होती हैं? जैसे गवर्नमेंट के बॉन्ड वॉन्ड होते हैं ना, उनको सिक्योरिटीज बोला जाता है, इसको आप सुरक्षा से मत समझिएगा, प्रतिभूति होती है ये, ठीक। कोठारी कमीशन जो है कि इनको एग्जामिन करना था एजुकेशन सेक्टर को इंडिया में, ठीक। और आपका कुमार मंगलम बिरला कॉर्पोरेट गवर्नेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जीएस UPSC में मेंस पेपर में जो है आपका GS फोर पेपर जो है ethics वाला, उसमें कॉर्पोरेट गवर्नेंस एक अलग से टॉपिक भी है, तो इनकी रिपोर्ट की आप कुछ जो रिकमेंडेशन है लिख सकते हैं। कुमार मंगलम बिरला जी ये वही हैं बिरला वाले, ठीक, आदित्य बिरला। और एन एन वोहरा कमेटी क्या है, ये संबंधित है आपका कि रिलेशन, बहुत ही बेहतरीन, इसके तो वो होने चाहिए थे रिकमेंडेशन लागू। एन एन वोहरा कमेटी जो है relations nexus of politician and criminals, आपने देखा होगा कई सारे क्रिमिनल्स पॉलिटिशियन का सहारा लेते हैं, कई सारे पॉलिटिशियन क्रिमिनल का सहारा लेते हैं, ठीक। तो ये जो है कैसे इस पे जो है इसको समझ के इसको जो है ख़त्म किया जाए, हालांकि फिर भी जो है पूरे अपराधी जो है जीत रहे हैं अभी भी। राधा कृष्ण कमीशन जो है 1948 में आया था, ये जो है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो भी हमारे यहाँ जो उच्च संस्थान होते हैं, विश्वविद्यालय होते हैं, उनका जो है कैसे कौन इसको करता है रेगुलेट, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, ठीक। के संथानम कमेटी जो जिसने कि सीबीआई बनवाई, आपका शिवरामा कमेटी नाबार्ड का, ठीक, नाबार्ड में क्या होता है, agriculture एंड रूरल डेवलपमेंट के लिए बनाया गया है, ये रीफाइनेंसिंग करते हैं और ये आपका लोन वोन भी देते हैं, ठीक। स्वामीनाथन कमीशन जो है ये 2004 में आई थी, to find the problem faced by the farmers, farmers के लिए जो है प्रॉब्लम को कैसे क्या सही किया जाए। अच्छा, एम एस स्वामीनाथन जी को जो है हमारे यहाँ जो हरित क्रांति हुई थी उसका जनक भी कहा जाता है, ठीक। बलवंत राय कमेटी, पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, बहुत सैकड़ों बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, और भी कमेटियां इसमें, आलोक कमेटी, वो सब आप देख लीजिएगा। Justice A K Mathur commission, seventh pay commission है, ठीक, आपका सातवां वेतन आयोग। Waghul committee, money market, money market में जानते क्या होता है, ट्रेजरी बिल, डेटेड बिल, ये, ये सब जो चीज़ें होती हैं इसको मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं। वघुल कमेटी इसी से संबंधित थी। वासुदेव कमेटी जो है एनबीएफसी सेक्टर रिफॉर्म से संबंधित था, जैसे नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कौन सा, बजाज, बजाज फाइनेंस हो गया, मुथूट हो गया, ठीक, ये सारे आते हैं। जब घर में पड़ा है सोना तो फिर काहे को रोना, ठीक, और ज़्यादा सोना भी ठीक नहीं होता है।
और ये चीज़ है वाई बी रेड्डी कमेटी जो है review of income tax rebates, ठीक, इनकम टैक्स के रिबेट ये देखिए हम लोगों ने पहले कर ली है, ये रिपीट हो गई है। चलिए सत्तर कमेटी हो गई। Aruna Sundararajan committee telecom sector revival, telecom sector revival जैसे कि आपका जियो, एयरटेल, वोडाफोन, ठीक। राजीव कुमार कमेटी ये किससे संबंधित है? Selling of oil and ONGC. Oil क्या है आपका? ये एक संस्था है इंडियन में, इसको, इसका फुल फॉर्म अच्छा बताइए आप लोग ऑयल का, मैं मुझे याद नहीं आ रहा है इसमें, सब बात है। सेलिंग ऑफ ऑयल ONGC तो है ही पता आपको, ये सब ऑयल एंड नेचुरल गैस का ये सब एक्सप्लोरेशन ये सब करते हैं। इसको सेल करने की बात कही थी राजीव कुमार कमेटी जी ने प्राइवेट कंपनीज को, हालांकि ये भी हुआ नहीं है। सुशील मोदी कमेटी, ये इनको लुक करना था कि to into GST revenue shortfall faced by the state, मतलब जीएसटी जब लागू होने वाला था, कब से लागू हुआ? एक जून से हुआ, जुलाई से हुआ, एक जून, जून से हुआ शायद, 2017 से चालू हुआ है। तो मतलब ये कई स्टेट को ये लग रहा था कि यार हमारा जो है जीएसटी आने से रेवेन्यू कम हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो सुशील मोदी कमेटी बनाई गई थी जो राज्यों द्वारा जो है जीएसटी के राजस्व में कमी देखने के लिए क्या क्या मतलब हो सकता है कि नहीं हो सकता, अगर होगा तो हम क्या रखेंगे। तो इसमें वन परसेंट वाला एक कंपनसेशन वाला एक वो है ना क्लॉज जीएसटी, वो इसी संबंधित है। तो बाकी जीएसटी काउंसिल है जो कि एक कौन सी संस्था वो है बताओ, संवैधानिक संस्था है, ठीक। अगला जो हमारा कौन सा है, Lokpal search committee, justice Ranjana Ranjana Desai, इनको मतलब जो है लोकपाल के नाम रिकमेंड करने थे, लोकपाल के लिए नामों की सिफारिश के लिए रंजना देसाई जी, लोकपाल सर्च कमेटी, ठीक। और पुंछी कमीशन जो है आपका सेंटर स्टेट रिलेशन से संबंधित है। इसके अलावा और कुछ दूसरा कौन सी थी, सरकारिया कमीशन थी। और इसी के साथ में हमारा ये खत्म होता है सत्तर, ये सत्तर मिनट आपसे कोई नहीं छीन सकता। जब अगर आप चाहो तो अच्छे से खेल लो, आधे घंटे में हो गया। एक बार सुनने के बाद वन पॉइंट फाइव एक्स पे आप दोबारा देखना तो सिर्फ बीस मिनट में आपको सारी इंपॉर्टेंट कमिटीज जो कवर हो जाएंगी। अगर फिर भी कोई विद्वान है उसको लगता है कि और कमेटी कुछ रह गई है तो वो कमेंट में एक साथ सारे नाम लिख देना, तो मैं उसको हाईलाइट कर दूंगा। और इसी के साथ हमारा ये खत्म होता है। अगर आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक का बटन तोड़िए और सब्सक्राइब, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। अगर आप लोग को हमारा कंटेंट और गाइडेंस बढ़िया लगता है तो UPSC 2021 और EPFO 2020 का आप लोग जो है पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर्स आपकी स्क्रीन पे, ज़्यादा जानकारी के लिए कॉल करिए eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पर। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।